नमस्कार, मैं सुरक्षा और आप देख रहे हैं Arth Prakash TV. प्रेम के देवता माखन चोर, मुरलीवाला या बाल गोपाल, कृष्ण को किसी भी नाम से जानो वो हर रूप में संपूर्ण ही नजर आते हैं। आज कृष्ण के बाल्यकाल से जुड़ी अनसुनी बातें और रहस्यों के बारे में बात करते हैं। तो मेरे साथ हैं कृष्ण कुमार आर्य जी, जिन्होंने श्री कृष्ण के जीवन पर बहुत बारीकी से रिसर्च की है। एक किताब लिखी है कर्मयोगी कृष्ण, जिसमें उन्होंने श्री कृष्ण के जीवन की अनेक पहेलियों को सुलझाया है और बहुत ही अलग तरीके से। तो कृष्ण जी, आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में। जैसे कि कृष्ण जी, आपने अपनी किताब में बताया है श्री कृष्ण जी के वंशावली के बारे में, उनके साठ पीढ़ियों के बारे में, तो कुछ उसके बारे में दर्शकों को थोड़ा सा बताइए।
सुरक्षा जी, आपका भी मैं आभार व्यक्त करता हूँ।
जी।
<clears throat> आपके जो चैनल के लाखों दर्शक हैं, जो आपका चैनल है Arth Parkash, वो वास्तव में अपने अर्थों का प्रकाश कर रहा है।
जी जी।
जो वास्तविक अर्थ हैं उनको प्रकाशित करना भी ये हर किसी के बस का नहीं होता। तो मुझे ये खुशी है कि आप सत्य के अर्थों को प्रकाशित कर रहे हैं और परिभाषित कर रहे हैं। रही बात आपके क्वेश्चन की कि श्री कृष्ण की वंशावली मैंने अपनी पुस्तक में लिखा है, वो साठ पीढ़ी पहले से लेकर है और उनकी दो पीढ़ी बाद तक की मैंने पूरी वंशावली लिखी है।
जी।
तो वो साठ पीढ़ी में जो सबसे पहले उनका नाम आता है वो है महर्षि अत्रि। महर्षि अत्रि और माता अनसुईया, इनसे जो श्री कृष्ण को एक नाम मिला था जिसको उन, उन्हें आत्रेय नाम से भी कहते हैं।
जी।
कृष्ण को आत्रेय नाम से भी जानते हैं। माता अनसुईया और महर्षि अत्रि की छठी पीढ़ी में महाराज ययाति ने जन्म लिया। ययाति के पांच पुत्र हुए, उनमें से एक पुत्र था यदु, बाकी चार, चार और पुत्र भी थे। तो यदु महाराज के भी आगे चार पुत्र हुए, उनमें से एक क्रोष्टा। क्रोष्टा की बत्तीसवीं पीढ़ी में महाराज सात, सात्वत हुए हैं, जिनके कारण से श्री कृष्ण को सात्वत वंशी बोलते हैं।
जी।
इनकी तीसरी पीढ़ी में वृष्णि और अंधक दो पुत्र हुए। वृष्णि वंशी कृष्ण को बोलते हैं और अंधक वो कंस को बोलते हैं। कंस जो था वो अंधक वंशी कहलाता था और कृष्ण जो है वृष्णवंशी कहलाता था। इन दोनों की ग्यारहवीं बारहवीं पीढ़ी में वासुदेव और देवकी से कृष्ण का जन्म होता है और महाराज उग्रसेन के जो पुत्र के रूप में कंस जन्म लेते हैं।
जी।
तो ये जो साठ पीढ़ी है, हालाँकि मैंने कृष्ण के जन्म के दो दिन दो पीढ़ियाँ बाद तक उनके पुत्र और अनिरुद्ध पौत्र, प्रद्युम्न और अनिरुद्ध, वहाँ तक का मैंने इसमें वर्णन किया है।
जी।
ये उनकी पूरी ये वंशावली का मैंने उसमें ज़िक्र किया है।
तो कृष्ण जी, ये जो बात हुई अभी, ये हुई श्री कृष्ण की वंशावली के बारे में। तो कृष्ण का जन्म कब हुआ और उनके कितने जन्म थे, इसके बारे में थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, कृष्ण जन्म जन्मांतरों के ऋषि रहे हैं।
जी जी।
वो कोई साधारण आत्मा नहीं थे। और उनके जन्म को समझने से पहले हमें इस सृष्टि के बारे में मैं संक्षेप में बताना चाहूँगा। जो ये सृष्टि जो जिसमें हम जीवन व्यापन कर रहे हैं, इस सृष्टि की टोटल आयु जो है, कुल आयु है चार अरब बत्तीस करोड़ वर्ष पहले।
जी।
और ये मैं सनातन साहित्य के आधार पर बता रहा हूँ, कोई ऐसे नहीं बता रहा मैं। और उसमें से अभी तक का जो टाइम गया है, वो गया है एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ पच्चीस वर्ष।
जी।
और आज से बावन सौ इक्यावन वर्ष पहले श्री कृष्ण का जन्म हुआ था। और जिस समय श्री कृष्ण का जन्म हुआ, उस समय तक सृष्टि की आयु जो बीत चुकी थी, वो थी एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख अड़तालीस हजार वर्ष।
जी।
यानी कि इतनी सृष्टि का काल जब बीत गया था, तब कृष्ण ने जन्म लिया था, आरंभ से लेकर के उस तक।
जी।
और आज से यदि हम काउंट करेंगे तो वो बावन सौ इक्यावन वर्ष पहले श्री कृष्ण ने जन्म लिया। रही बात उनके जन्म कितने हुए, गीता में श्री कृष्ण ने खुद ही बताया है, बहुनी में व्यतीतानि जन्मानि तव चार्जुन तान्यम वेद सर्वाणि न तुम वेथत परंतपः। श्री कृष्ण ने क्या कहा अर्जुन को गीता के माध्यम से ये बताया कि अर्जुन तेरे और मेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं।
जी।
मैं अपने उन सभी जन्मों के विषय में जानता हूं, परंतु तुम नहीं जानते।
इस विषय पर फिर मैंने थोड़ा सा अनुसंधान किया, कुछ पुस्तकें देखी, तो मुझे भी केवल कृष्ण के तीन जन्मों के विषय में जानकारी मिली। जो उनका अंतिम जन्म था कृष्ण के रूप में, उससे जो पहला उनका जन्म हुआ था, जिसको हम छठा जन्म कह सकते हैं, वैसे सात जन्म लिए हैं उन्होंने अभी तक।
जी।
ये जो लगभग दो अरब साल का टाइम उनका निकला है, मतलब अभी तक सृष्टि का, इसमें सात जन्म हुए हैं कृष्ण के। सातवां जन्म कृष्ण के रूप में था और इससे जो पहला जन्म था उनका, वो महर्षि मद्योपन के रूप में हुआ था।
जी।
और उनका जो सबसे पहला जो जन्म था, वो उसका, उनका नाम तो हम सब जानते हैं, पर ये चीज मैंने खोज के निकाली कई पुस्तकों से, वो थे महर्षि मनु।
जी।
महर्षि मनु जिन्होंने मनुस्मृति का निर्माण किया था, वो कृष्ण की आत्मा थी और सृष्टि के आदि में उत्पन्न हुए थे।
तो कृष्ण जी, जैसे कि हम सब जानते हैं कि श्री कृष्ण भगवान के बाल्यकाल से जुड़ी बहुत सी घटनाएँ हैं, जैसे कि अरिष्टावध हो गया, पूतना वध हो गया या बकासुर वध हो गया। उनमें से एक प्रमुख है उखल बंधन, जिसको आपने अपनी किताब के किताब में बहुत ही विस्तार से बताया है। उसके बारे में थोड़ा सा दर्शकों को बताइए कि क्या घटना रही है वो।
देखिए, कृष्ण के जीवन से जितनी भी घटनाएं संबंधित हैं, उनमें कुछ न कुछ तो रस है, सभी में रस है, किसी में किसी तरह का है, किसी में किसी तरह का है, पर कुछ साहित्यकारों ने उसको अतिरंजित करने का प्रयास किया है।
जी।
जो कृष्ण थे उसको बताने के बजाय उन्होंने कुछ और लेपन कर दिया और उससे दिग्भ्रमित हो गया सबका पूरा का पूरा समाज।
जी जी।
तो उखल बंधन क्या था? वैसे तो ये एक साधारण घटना थी। अब जैसे माता यशोदा माखन निकाल रही थी तो कृष्ण अंदर आए और माता से कहा कि मुझे माखन दो खाने के लिए। तो माता कहने लगी, अभी जो है दूध को बिलो रही हूँ और थोड़ी देर रुक जाओ, मैं उसके बाद जैसे ही माखन निकलेगा तो मैं दे दूंगी।
जी।
तो कृष्ण थोड़ा उच्छृंखल तो था, उच्छृंखल का मतलब है उसको शरारती बच्चा भी कह सकते हैं। बचपन में हर ब, हर बच्चा होता है, वो भी हमारे की तरह ही इन, इंसान था, जैसे हमारे दो हाथ पांव सब कुछ है उसी तरह थे वो भी, पर वो दिव्य थे।
जी। जी।
उनका उनका और हमारा मुकाबला नहीं है कहीं पर भी। तो कृष्ण ने क्या किया, एक पत्थर उठाया और उस बिलोनी पे मार दिया। इससे वो बिलोनी टूट गई और वो सब दूध दही सब कुछ गिर गया। तो माता ने क्या किया, माता ने उसे उखल पे बाँध दिया।
जी।
उखल समझते हैं हम सब, तो आजकल गाँव में तो उखल वैसे भी होता है, शहरों में भी होता है, तो उखल पे बाँध दिया। अब कृष्ण जन्म से बड़ा ताकतवर भी रहे हैं, बुद्धिमान भी रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया, माता से नजर चुरा के और उस उखल को खींच करके बाहर ले गए। और बाहर जो उनका बरामदा था, जो उनका खुला स्थान था, वहां पे दो वृक्ष लगे हुए थे अर्जुन के। इस घटना को यमला अर्जुन उद्धार भी बोलते हैं।
जी।
उखल बंधन या यमला अर्जुन, यमला यमला अर्जुन उद्धार। तो वो जैसे जैसे उस उखल को खींच के लिए जा रहा है, तो वो दो पेड़ जो पास पास में थे उनके बीच में वो फंस गया।
जी।
अब कृष्ण कोशिश कर रहा था कि अब इसको कैसे निकला जाए इससे, तो वो जैसे ही उसने जोर लगाया तो वो दोनों पेड़ पौधे जो भी थे वो गिर गए। तो इतिहासकार ने क्या कहा कि ये जो दोनों पौधे थे ये वरुण के पुत्र थे
जी।
और जिनका उद्धार श्री कृष्ण ने किया। परंतु ईशोपनिषद में एक मंत्र आता है, सूर्य नाम सूर्य नाम ते लोका अंधेन तमसा वृतः तांस्ते प्रेत्या भी गच्छन्ति ये के चात्महनो जना। उसमें क्या कहा है कि जो व्यक्ति अपनी आत्मा के विरुद्ध, अपनी आत्मा की आवाज के विरुद्ध जो कर्म करता है तो उसको स्थावर आदि योनियों में जन्म लेना पड़ता है। स्थावर क्या है?
जी।
वृक्ष आदि योनि। तो इतिहासकार ने उस चीज को यहाँ पे परिभाषित कर दिया भी कृष्ण ने वो जो दो पौधे गिरे थे उनका उद्धार कर दिया। एक दृष्टि से देखा जाए ये उन जो स्थावर योनि से वो बाहर निकल गए, तो वो यमला अर्जुन उद्धार उन्होंने इसको परिभाषित किया है और ये इस ढंग से कथा थी।
तो श्री कृष्ण के बाल्यकाल में उन्होंने बहुत सी करामातें भी करके दिखाई हैं। तो कृष्ण जी, आपने अपनी किताब में बताया है कि गोवर्धन पर्वत को उन्होंने श्री कृष्ण ने अपनी उंगली पे उठाया था, उस करामात के बारे में थोड़ा सा बताइए दर्शकों को।
देखिए, गोवर्धन का अर्थ अगर हम समझे, गो प्लस वर्धन दो शब्दों से मिलकर बना है ये।
जी।
गो कहते गाय को भी कहते हैं, गो हमारी इंद्रियों को भी कहते हैं।
जी।
गो प्लस वर्धन यानी गौओं का वर्धन, संरक्षण, रक्षण, उनका बढ़ाना, ये अर्थ है गोवर्धन का।
जी।
पर इसमें क्या था, घटना इसमें एक घटित हुई है। गर्ग संहिता, भागवत और विष्णु पुराण में भी ये घटना का हल्का सा ज़िक्र है।
जी जी।
तो उसमें क्या है कि एक बार जैसे जो जितने भी गोप हैं, जो गौओं को चराते थे, गोप है, गोपियाँ हैं, उनको गोपी भी कहते थे, गौओं को चराने वाले गोपी या गोप, चाहे वो लड़कियाँ हो तो गोपी कह देते थे और लड़का है तो उसको गोप कहते थे।
जी।
तो वो सब क्या करते थे, हर साल अच्छी वृष्टि होने के लिए, वर्षा अच्छी हो, इसके लिए यज्ञ किया करते हैं, ताकि अच्छी वर्षा से अच्छा चारा भी होगा, अच्छा चारा होगा, अच्छी फ़सल होगी, उससे गौवें अच्छा दूध भी देंगी, उनका संरक्षण भी बढ़ेगा, रक्षण होगा। तो वो क्या करते थे कि यज्ञ करते थे गो संरक्षण के लिए।
जी।
तो उस दौरान भी उन्होंने यज्ञ किया, परंतु वहाँ पर क्या था, एक परंपरा चली आ रही थी वहाँ पे कि वो इंद्र की पूजा करते थे। इंद्र की पूजा का अर्थ क्या है, इंद्र वैसे जल के देवता को इंद्र बोलते हैं, जैसे अग्नि के देवता को सूर्य कहते हैं, सूर्य भगवान अग्नि का देवता है, इसी प्रकार जल का देवता इंद्र होता है।
जी। जी।
तो वो जो है उसमें एक परंपरा थी कि इंद्र की पूजा करते थे। तो कृष्ण ने कहा कि भाई आप इंद्र की पूजा आप ऐसे करने का कोई महत्व नहीं है, आप क्या करो, गोवर्धन का पूजा करो, यानी कि आप ऐसे यज्ञ करो जिससे कि गौओं का संरक्षण हो, बढ़े वो। तो उस तरीके से उन्होंने अब एक इसमें हमने कई नाटकों में और कई सीरियल्स में देखा है कि इससे इंद्र क्रुद्ध हो गया और उन्होंने जो है अतिवृष्टि कर दी। चलो एक ये सेपरेट घटना है, अतिवृष्टि हुई, उसमें उसको अब हम ये मान लेते हैं कि ज़्यादा या बिल्कुल वर्षा ना हो या ज़्यादा वर्षा हो, तो हम ये कहते हैं कि इंद्र का कोप है ये। पर उसमें ये जो घटना हुई कि अतिवृष्टि हुई और इतनी ज़्यादा वृष्टि हुई, इतनी ज़्यादा पानी बरसा कि लोगों के घरों में पानी भर गया, बाढ़ की स्थिति पैदा हो गई। तो जिस समय ये घटना हुई तो लोगों के दिमाग में केवल कृष्ण रहते थे, अभी कृष्ण ही हमें बचाएँगे। तो उन्होंने सभी ने उनको कृष्ण को पुकारा। तो कृष्ण ने क्या किया, अपने ग्वाल वालों के साथ, अपने भाई के साथ उनको लेकर के, और गोवर्धन पर्वत है वहाँ आज भी है, थोड़ा छोटा है, मतलब ये नहीं है ऊँचा है, समतल है, थोड़ा सा पृथ्वी से ऊपर है, धरती से, तो उस पर वो चले गए।
जी। जी।
ऐसे होने से जब वो वर्षा जब तक वो नहीं रुकी तो वहीं पर उन्होंने खाना पीना और सब कुछ किया, वहीं पर गौओं को रखा, वहीं पे संरक्षण गौओं का किया।
जी।
तो उससे क्या हुआ कि जो गाँव के लोग थे वो बड़े प्रसन्नचित्त हुए, उन्होंने कृष्ण का आभार व्यक्त किया और इसको जो है जब कृष्ण ने ये काम किया, आज भी हम देखते हैं कोई हमारी हेल्प करता है तो हम उसके आभारी हो जाते हैं। तो कृष्ण की वो बातें मानने लगे। इसका अर्थ क्या हुआ कि वो कृष्ण की उंगली पर नाचने लगे।
जी।
कृष्ण की उंगली पर नाचने का अर्थ हुआ कि उन्होंने गोवर्धन पर्वत पर जो कृष्ण गए थे, तो लोगों ने क्या बना दिया कि भाई कृष्ण ने पर्वत को ही उंगली पे उठा लिया। उसका अर्थ ये था कि भी कृष्ण ने आम आदमी को अपनी उंगली पर नचाया।
जी।
अपनी उंगली पर नचाने का अर्थ है कि सब उसकी बात को मानने लगे थे।
जी। तो कृष्ण जी, जैसा कि नाटकों में दिखाया जाता है और हम सबने सुना है कि श्री कृष्ण जी ने कालिया नाग के फन पर नृत्य किया था, तो क्या जैसे कि नाटकों में कालिया नाग का बहुत बड़ा विशाल स्वरूप दिखाया जाता है, तो क्या सच में कालिया नाग इतने विशाल थे?
देखिए, कालिया नाग की कथा हम सुनते हैं, देखते देखी भी है हमने।
जी।
उसमें क्या था कि भाई गोकुल के आसपास जो यमुना नदी बहती थी उसमें कोई कालिया नाग था और वो क्या करता था, गौओं को अपने विष से मार देता था और उसको फिर अपना विष जो है नदी में बहा देता था, जिसके कारण से उसको पानी पीने लायक नहीं था।
जी।
तो इस कारण से क्या होता था कि लोग दुखी थे। तो उन्होंने ये घटना कृष्ण को बताई।
जी।
ये घटना हम सुन रहे हैं अभी, पर जो मैंने लिखा है उसमें क्या है, मैंने जो इसमें रिसर्च किया है, उस दौर में पाताल लोक, पाताल लोक को हम अमेरिका बोलते हैं आज की भाषा में।
जी।
पाताल लोक में एक क्रांति आई थी, रक्त क्रांति। तो उससे वहां के जो लोग थे वो दुनिया के विभिन्न देशों में, विभिन्न भागों में जाकर के बस गए। तो एक नाग संप्रदाय था, आज भी है नाग संप्रदाय भारत में, नाग संप्रदाय के लोग आज भी रहते हैं।
जी। जी, जी।
नाग संप्रदाय के जो लोग हैं वो आकर के यहाँ पर बस गए। और वो बसे कहाँ पर, जिस जगह पे वो बसे उस जगह का नाम था कालीदाह।
जी।
कालीदाह आज भी वृंदावन में जाओगे तो एक जगह आपको वहां पर लिखी हुई मिलेगी कालीदाह।
जी।
तो वो कालीदाह में आकर के बस गए और जैसे आदिवासी एकांत में रह जाते हैं वो वहां पर रह करके अपना जीवन यापन कर लेते। परंतु कृष्ण ने क्या किया, उनको अपने अंदर मिलाया, उनको योग की शिक्षा दी, वेद की शिक्षा दी, यज्ञ आदि उनका उनको करना सिखाया, उनको पढ़ाया और उनको पढ़ाने के बाद अपने साथ मिला लिया।
जी।
तो वो सब के सब जो काली दह में आकर के बस गए थे वो सब कृष्ण के अनुसार काम करने लग गए। तो इसका अर्थ क्या है कि उस कृष्ण ने उन काली दह में रहने वाले सभी लोगों को नाथ दिया। अब ये एक मुहावरा भी है, क्यों नाथ दिया? नाथ दिया का मतलब है उनको अपने आगोश में ले लिया, अपने प्रभाव में ले लिया।
जी।
तो इस प्रकार से कालीदह में रहने वाले सभी लोगों को उन्होंने अपने प्रभाव में ले लिया। और ये थी एक कालीदह, वो वास्तव में कोई ऐसा नाग नहीं था बड़ा जिस पे जाकर के वो नृत्य करने लगे, और वो इस तरह की घटना, ये प्रक्षिप्त घटनाएं मानी जाती है।
जी, जी। जी। तो ये थे कृष्ण कुमार आर्य जी, जिन्होंने श्री कृष्ण के जीवन से जुड़ी बहुत सी भ्रांतियां या बातों को स्पष्ट किया। अगले एपिसोड में हम बात करेंगे श्री कृष्ण की रासलीलाओं की, उनके बारे में, गोपियों के बारे में और श्री कृष्ण के जीवन के बारे में कि उनको किस तरह से कृष्ण कुमार आर्य जी ने अपनी किताब में संदर्भित किया है या परिभाषित किया है। आपको हमारा प्रोग्राम कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहें Arth Prakash TV.